नमस्कार दोस्तों, लाइटनिंग माइंड चैनल में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। हम लोग माइकॉम S1 Agile software के थ्रू माइकॉम P444 या 442 जो रिले है उसके कॉन्फ़िगरेशन के सेशन को कंटिन्यू रख रहे हैं। और पिछले दो सेशन में हमने इनपुट आउटपुट को कैसे कॉन्फ़िगर किया जाता है, डिफरेंट सेटिंग्स का क्या क्या मतलब होता है और PSL logics कैसे क्रिएट किया जाता है, इनको देखा है। आज के सेशन में हम बात करेंगे कि MCL files कैसे क्रिएट किए जाते हैं। बेसिकली MCL files में 61850 रिलेटेड फाइल्स जो कि आपको एस्काडा के लिए, साथ ही साथ गूज कम्युनिकेशन के लिए और जो आपको टाइम सिंक SNTP के थ्रू करना है उन सभी के लिए रिक्वायर्ड होता है। तो आज के सेशन में हमारा main focus MCL files creation के ऊपर ही होगा। आगे बढ़ने से पहले जो इंपॉर्टेंट चीज है कि जो लोग इस चैनल से पहले से जुड़े हुए हैं उनको पता है कि इस चैनल पे वीडियो हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में पब्लिश किए जाते हैं, तो आप अपनी सुविधा अनुसार कोई भी वीडियो देख सकते हैं। दोनों ही वीडियो में इंग्लिश और हिंदी वाले में कंटेंट वाइज कोई डिफरेंस नहीं होता है, सिर्फ लैंग्वेज का डिफरेंस होता है। अब हम आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। आज के सेशन के लिए भी जो प्रोजेक्ट है वो मैंने पहले से ही क्रिएट किया हुआ, जो पिछले दो सेशन से बेसिकली हम जो प्रोजेक्ट लेके चल रहे हैं उसी प्रोजेक्ट को ही कंटिन्यू किया हुआ है। और मैं क्योंकि आपको एक नया MCL file create करने के बारे में बता रहा हूं, तो आपको सिंपल क्या करना है, आप MCL 61850 पे देखेंगे इसमें एक फाइल क्रिएटेड है, पर मैं उसी में एडिट नहीं करता हूं, मैं नया बनाता हूं। तो आप इस पर राइट क्लिक करेंगे और इसमें ऑप्शन आएगा न्यू फाइल। आप न्यू फाइल पर जब जाएंगे तो ये एक न्यू फाइल क्रिएट हो जाएगा 00 करके कुछ। इस पर डबल क्लिक करेंगे तो न्यू विंडो ओपन होगा IEC configurator के नाम से। इस विंडो के अंदर आप देखेंगे तो अभी ये डिफॉल्ट पड़ा हुआ है, इसमें कहीं पर भी कुछ भी नहीं रहता है। आपको फर्स्ट टाइम एडिट करने के लिए एक ये लॉक दिखेगा, इस लॉक पे क्लिक करना है तो ये मैनुअल एडिट मोड में ओपन हो जाएगा। सबसे पहले हमें आईडी का नेम चेंज करना होता है। आईडी का नेम एक हम नाम रखेंगे कोई भी, मान लीजिए कि ये B401_M1 ऐसा रख सकते हैं, या अगर आपको कुछ अलग नाम रखना है तो AA1Q14P1। तो आप जो भी आपके सबस्टेशन का नोमेनक्लेचर चल रहा है उस टाइप से कोई भी नाम इसमें रख सकते हैं। फिर नेक्स्ट हम आएंगे कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन के अंदर कनेक्टेड सब नेटवर्क अगर कुछ है तो ठीक है, नहीं तो जनरली हम कनेक्टेड सब नेटवर्क में कुछ चेंजेस नहीं करते हैं। हम सिंपली आईपी एड्रेस को चेंज करेंगे। आईपी एड्रेस सपोज हमारा है 172.16.34.100।
उसके बाद आप सबनेट मास्क डालेंगे और नीचे में जो हमें सेलेक्ट करना है वो है कि ये सिंगल फाइबर कम्युनिकेशन आप यूज कर रहे हैं पीछे या कॉपर कम्युनिकेशन यूज कर रहे हैं। तो ये करने के बाद हम आते हैं नेक्स्ट SNTP के ऊपर। SNTP basically time synchronisation के लिए यूज किया जाता है। तो इसके लिए आप एक्सटर्नल सर्वर पे क्लिक करेंगे डबल, तो यहाँ पर आपको IP address मांगेगा। ये IP address हमें GPS का IP address enter करना होता है। सपोज मेरे GPS का IP address 172.16.34.5 है। अगर आपको सेकंड भी कॉन्फ़िगर करना है तो वो भी कर सकते हैं। फिर हम जाते हैं नेक्स्ट डाटा सेट डेफिनेशन। जो हमारा डाटा सेट डेफिनेशन होता है यही सबसे मेन होता है, जहां से कि हम सिग्नल सेंड करते हैं अपने स्काडा के लिए और साथ ही साथ गूज के लिए भी जो हम पब्लिश कर रहे होते हैं वो भी यहीं से करते हैं। तो आप सबसे पहले आएंगे add data set. Add data set पे क्लिक करेंगे तो इस टाइप से आपको एक डाटा सेट बनेगा। इस डाटा सेट का आप कोई भी नाम रख सकते हैं। मान लीजिए इस डाटा सेट का नाम मैं रख देता हूं प्रोटेक्शन, तो ये हमारा प्रोटेक्शन रिलेटेड डाटा सेट आएगा। फिर आपको करना है प्लस पे क्लिक करेंगे और आपको इस टाइप से यहाँ पर सारे डाटा सेट दिखेंगे। हम प्रोटेक्शन रिलेटेड सिग्नल अगर हमें ऐड करना है तो उसको एक्सपेंड करेंगे। एक्सपेंड करने के बाद आप नीचे जाएंगे तो मान लीजिए कि हमें ऐड करना है डिस्टेंस जोन 1 ऑपरेटेड। तो आपको पता है डिस्टेंस जोन 1 ऑपरेटेड के लिए क्या देखना है, डिस्टेंस PDIS 1 को एक्सपेंड करेंगे। फिर स्टेटस में जाकर के मुझे चाहिए मान लीजिए कि ऑपरेटेड, और सिर्फ मुझे स्टार्ट चाहिए तो मैं स्टार्ट पे सेलेक्ट करके और स्पेस क्लिक करूंगा तो ये सेलेक्ट हो जाएगा। मान लीजिए मुझे ऑपरेटेड भी चाहिए तो मैं ऑपरेटेड भी करके ऐड कर दूंगा। फिर नेक्स्ट जाएंगे जोन 2, तो जोन 2 का भी मान लीजिए कि मुझे जोन 2 का स्टार्ट और जोन 2 का ऑपरेटेड चाहिए, तो इसी टाइप से मैं इसे एक्सपेंड करूंगा। जोन 2 पर आऊंगा और जोन 2 को भी मैं इस टाइप से एक्सपेंड करने के बाद जोन 2 भी सेलेक्ट कर लूंगा। जोन 1 जोन 2 दोनों लेने के बाद नेक्स्ट जो हमारा है इसको देखेंगे आप तो इसके अंदर ही हमारा दोनों चीज आ रहा होगा। मैंने कंप्लीट ST ले लिया है तो उसमें बिहेवियर मोड वगैरह सब आ जाएगा, तो मुझे उतना नहीं चाहिए। मान लीजिए कि मुझे सिर्फ यही चाहिए कि ये कंप्लीट नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ STR और OP दो ही चाहिए, बिहेवियर हेल्थ ये सब नहीं चाहिए, तो मैं सिर्फ दो को ही सेलेक्ट करूंगा। इसी टाइप से आप जोन 3, जोन 4, जोन 5 कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए मैं एक और जोन आपको दिखा देता हूँ कि एक मैं रिवर्स जोन जोन 4 ले लेता हूँ, तो ST के अंदर जाएंगे, जोन 4 का मैं स्टार्ट और जोन 4 का ऑपरेटेड दोनों ले लूंगा, तो जोन 4 स्टार्ट एंड ऑपरेटेड। आप इसमें और ज़्यादा डिटेल में जा सकते हैं कि जोन 4 स्टार्ट में आपको क्या क्या चाहिए। अगर आप नॉर्मल करेंगे तो आपको सब कुछ दिखेगा। आपने जब आपका ICT file create होगा तो उसमें PDIS 4 start general, direction general, phase A, phase B, phase C, तो आपको अगर STR पे क्लिक करेंगे तो सब कुछ आ जाएगा। अगर आप इंटरनल जाकर के कोई एक सिग्नल करेंगे तो सिर्फ वही एक ही सिग्नल आपको मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि मैं सिर्फ इस पर क्लिक करूंगा, अब मुझे सिर्फ वही एक ही सिग्नल आएगा, बाकी सिग्नल नहीं आएगा। तो इस टाइप से मैं कोई भी सिग्नल सेलेक्ट या डिसेलेक्ट कर सकता हूं। अभी सिर्फ जनरल आएगा, बाकी कोई सिग्नल नहीं मिलेगा। इसी टाइप से मान लीजिए ऑपरेटेड के अंदर मैं सिर्फ सिग्नल ले लेता हूँ फेज ए, फेज बी और फेज सी, और इसके बाद ऐड कर देता हूँ, तो सिर्फ मेरे को इतना सिग्नल ही मिलेगा। फिर मान लीजिए कि मुझे कुछ सिग्नल ऐड करने हैं ओवर वोल्टेज ऑपरेटेड का, तो फिर से मैं जाऊंगा प्रोटेक्शन के अंदर और प्रोटेक्शन में आपको PTOV के नाम से ओवर वोल्टेज आएगा। तो जैसे जैसे आप आगे जाएंगे ये आ गया वोल्टेज पॉजिटिव सीक्वेंस PTOV1। तो मान लीजिए मुझे PTOV1 जो है ये चाहिए, इसका ऑपरेटेड चाहिए ओनली, तो मैं ऑपरेटेड सेलेक्ट कर लूंगा। अगर आपको पिकअप चाहिए तो पिकअप भी ले लीजिए और ऐड कर दीजिए। इस टाइप से एक डाटा सेट बन गया है। अब मान लीजिए कि आपको और डाटा सेट चाहिए तो आप और डाटा सेट भी बना सकते हैं। एक और डाटा सेट ऐड कर लेते हैं और इस डाटा सेट का नाम लिख देते हैं, मान लीजिए मेजरमेंट। तो एक मेजरमेंट डाटा सेट आएगा, इसके अंदर मैं सिर्फ मेजरमेंट के कुछ सिग्नल ले लेता हूं। फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि मेरे पास सिग्नल है MMXU, primary MMXU, और MMXU का जो मुझे डाटा चाहिए, हालांकि ये तो BCU के लिए एप्लीकेबल होता है, रिले के केस में नहीं है, लेकिन मान लीजिए कि मैं रिले के केस में भी सारे इससे ये सिग्नल ले लेता हूँ जो एनालॉग रिलेटेड सिग्नल है। तो जितने भी ये सिग्नल है एनालॉग रिलेटेड, उन सभी को मान लीजिए कि मैं इस टाइप से जो जो मुझे चाहिए वो सेलेक्ट कर लेता हूँ और ऐड कर देता हूँ। तो ये आपको एक मेजरमेंट रिलेटेड सिग्नल ऐड हो गया। इसके बाद मान लीजिए आपको कोई और डेटा सेट बनाना है तो वो भी आप बना सकते हैं। फिर आपको इसको सेव करना है। हालांकि अभी जो है पूरा काम कंप्लीट नहीं हुआ है। अब आपको नेक्स्ट आना है report control block. Report control block में बेसिकली हम क्या करते हैं कि अब आपको रिपोर्ट कंट्रोल ब्लॉक डिफाइन करने हैं कि सपोज आपको 2 क्लाइंट को रिपोर्टिंग करवानी है या 4 क्लाइंट को रिपोर्ट कराना है, तो उसके हिसाब से आपको यहाँ पर रिपोर्ट ब्लॉक डिफाइन करने होते हैं। तो सबसे पहले रिपोर्ट कंट्रोल ब्लॉक में आएंगे, सिस्टम LLN0, इसमें डबल क्लिक करेंगे यहाँ पर, तो आपका ये रिपोर्ट आईडी, ये डिफॉल्ट रिपोर्ट आईडी आ रहा है AA1Q14P1, ये जो मैंने नाम लिखा हुआ है अपने डिवाइस का वही नाम है, सिस्टम LLN0। ये आप देखेंगे तो ये यहाँ पे सिस्टम LLN0 सभी के लिए कॉमन है। URCB means unbuffered report control block A and ये 01 है फर्स्ट। अब इसके अंदर मुझे कौन से डाटा सेट लेने हैं, तो मान लीजिए इसके अंदर मैं प्रोटेक्शन डाटा सेट ले लेता हूँ। ठीक, फिर नेक्स्ट पर जाएंगे बी में, बी के अंदर भी मान लीजिए कि मैं प्रोटेक्शन डाटा सेट ले लेता हूँ। तो अब आपका ए और बी दो अलग अलग क्लाइंट को ये रिपोर्ट करने के काम आ जाएगा। इसी टाइप से मान लीजिए कि सी में मैं जा करके रिकॉर्ड ले लेता हूँ और मान लीजिए कि आपको 4 डाटा सेट चाहिए कि 4 क्लाइंट को रिपोर्ट करना था, तो आप चौथे में भी जा करके इसी टाइप से इसको सेव करेंगे। फिर हमें सिंपली इसको सेव करना है। अब यहाँ तक अब आप देखेंगे तो जो चार डाटा सेट मैंने लिए हैं वो फुल्ली कॉन्फ़िगर्ड दिखा रहा है, A, B, C और D। बाकी डाटा सेट कॉन्फ़िगर्ड नहीं है। अगर आपको और भी चाहिए, मान लीजिए मेजरमेंट भी चार डाटा सेट कहीं पर भेजना है, तो आप ई में आएंगे और ई में सिंपल आने के बाद इसमें मैं एक डाटा सेट सेलेक्ट कर लूंगा, मान लीजिए मेजरमेंट। अब मान लीजिए मेजरमेंट भी मुझे 2, 3 या 4 कितने भी क्लाइंट को रिपोर्ट करवाना है, तो जितने क्लाइंट को रिपोर्ट कराना है उतने में ही मैं मेजरमेंट भी सेलेक्ट कर लूंगा, E, F, G और H। तो यहाँ तक करने के बाद आपका दो अलग अलग जो है डेटा सेट वो क्रिएट हो गया। अब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देखेंगे A, B, C, D ये चार प्रोटेक्शन वाले थे और E, F, G, H चार जो है वो मेजरमेंट वाले हो गए। इसके बाद नेक्स्ट मान लीजिए कि मुझे गूज पब्लिश करना है इस रिले से किसी और रिले के लिए, तो वापस सेम गूज पब्लिशिंग में आएंगे, सिस्टम LLN0। इसके अंदर मान लीजिए कि मुझे एक या दो गूज कंट्रोल ब्लॉक बनाना है, तो आप GCB पे डबल क्लिक करेंगे और जब गूज के लिए हम करते हैं तो ये मैंने एक बेसिक सेशन किया था IEC 61850 का, वहां पर आपको बताया था कि गूज जो होता है वो मल्टीकास्ट मैसेजिंग होता है और उस मैक एड्रेस पर डिपेंडेंट होता है। तो ये MAC address, LAN identifier, VLAN priority, ये सभी चीज आपको डिफाइन करना होता है। हालांकि हम डिफॉल्ट डाटा छोड़ देते हैं, फिर मिनिमम साइकिल, मैक्सिमम साइकिल, ये सभी चीज सिंपल हमने जो है कि क्या सिग्नल गूज करना, मान लीजिए हमें सारा प्रोटेक्शन सिग्नल गूज करना है तो बस मैं उसे सेलेक्ट कर लूंगा और इसी टाइप से सेकंड वाले में भी मैं सारा प्रोटेक्शन सिग्नल सेलेक्ट कर लूंगा। हालांकि सेकंड वाला एक अलग हो सकता था, लेकिन यहाँ पर मैं एग्जांपल के लिए मान के चल रहा कि दो अलग अलग ही है। और इस टाइप से करने के बाद अब आप देखेंगे तो गूज भी जो है वो हमारा कॉन्फ़िगर हो गया है। इसके बाद नेक्स्ट जो है हमें गूज सब्सक्राइबिंग के लिए अभी हम नहीं कर रहे, अभी हम सिर्फ गूज पब्लिश करने तक की बात कर रहे हैं। तो यहाँ तक करने के बाद आपको सिंपल यहाँ पर एक बार चेक करना है, पहले सेव कर लीजिए। सेव करने के बाद आप चेक कर लीजिए एक बार वैलिडेट कॉन्फ़िगरेशन कि आपका कोई एरर नहीं आना चाहिए। तो आप यहाँ पर देखेंगे जो हमारा ये है 0 एरर, 2 वार्निंग्स है। वार्निंग्स हम चाहे तो यहाँ से रिमूव भी कर सकते हैं। वार्निंग रिमूव करने के लिए आपको सिंपल क्या है, आप देखेंगे अगर कि आपका वार्निंग क्या था, वार्निंग है GCB1 application identifier not configured and similarly for GCB2। आप देखेंगे एप्लीकेशन आइडेंटिफायर GCB1 और GCB2 दोनों में ही वो 0 0 पड़ा हुआ है। तो इसको मैं थोड़ा सा चेंज कर लेता हूँ कुछ भी, फॉर एग्जाम्पल 1 1 एंड सेकेंड वाले में 2 2। ये करने के बाद सेव करेंगे और फिर आप इसको वैलिडेट करेंगे तो अब आप देखेंगे 0 एरर 0 वार्निंग्स। इसके बाद सिंपल हम इसको सेव करेंगे सेव करने के बाद ये जो है आपका मेन फाइल्स यहाँ तक क्रिएट हो जाता है। इसके बाद इसको आप क्रॉस करेंगे। क्रॉस करने के बाद MCL के ऊपर राइट क्लिक करेंगे और राइट क्लिक करने के बाद इसको जो है आप सिंपल रिले के अंदर सेव करना है। तो उसके लिए हमें अभी जो है पहले एक मिनट, जो हमने बनाया था वो 000 था, तो सबसे पहले हम इसको वेरीफाई कर लेंगे कि हमारा जो टेम्पलेट है वो सही है। तो वेरीफाई अभी जो है मेरे इसमें नहीं हो पा रहा है क्योंकि वेरीफाई करने के लिए जो है रिले से कनेक्ट होना चाहिए। देखिए यहाँ पे मैसेज आ रहा है जैसे before you can verify an MCL file you must connect to the relay so the exact relay model and software version can be read. तो अभी हमारे पास रिले से कनेक्टेड नहीं है, अगर रिले से कनेक्टेड होगा तो वेरीफाई हो जाएगा और वेरीफाई होने के बाद बस डायरेक्टली आपको सेंड करना है। जब रिले में सेंड हो जाएगा उसके बाद नेक्स्ट आप MCL file पर आएंगे और यहाँ से आपको जो है स्विच एक्टिव बैंक कर देना है। जब आप स्विच एक्टिव बैंक कर देंगे तो उसके बाद ऑटोमेटिकली आपका जो है MCL file उसमें लोड हो जाएगा। इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट चीज बचता है कि जो आपको ICD file या SCD file जो भी आपको चाहिए, हालांकि इंडिविजुअल लेवल पे हम कर रहे हैं तो हमें ICD file चाहिए, तो आप वापस इधर आके एक्सपोर्ट इंस्टॉल्ड ICD files ये करेंगे। आपको अपने डिवाइस का यहाँ पर मॉडल नंबर डालना है, जो हमारे डिवाइस का मॉडल नंबर है वो सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद ऑटोमेटिकली वो जो है ICD file export कर देगा। तो इस टाइप से हमारा जो है MCL file create किया जाता है MiCOM Relay में और बहुत ही सिंपल है। MiCOM Relay के अंदर सभी चीजें सिंपल है, जो आपका रिले कॉन्फ़िगरेशन है, इनपुट आउटपुट कॉन्फ़िगरेशन है या रिले सेटिंग्स है, PSL है और लास्ट में जो MCL है, सभी चीजें बहुत सिंपल है। और आप जितना ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे, जितना खुद से करेंगे, उतना ज्यादा आसानी से और उतना जल्दी इसको सीख सकते हैं। तो I hope आज के सेशन में जो भी बताया गया है वो आपको क्लियर होगा। तो आज के सेशन को यहीं तक रखेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करिए ताकि वो भी इन सब कंसेप्ट के साथ अवगत हो सके और अपने यहाँ पर इन सब कंसेप्ट को अप्लाई कर सके। साथ ही साथ अगर आपको कोई डाउट है, अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो वो भी आप कमेंट कर सकते हैं ताकि आपके फीडबैक के बेसिस पर हम आने वाले सेशंस को और बेटर बना सके और टॉपिक्स इंक्लूड कर सके जो भी आपकी रिक्वायरमेंट होगी। तो तब तक के लिए thank you and good bye.